या बैई कोहली भाई या और बताओ कैसा लग रहा है वह भाई कैसा लगा पहले मैच का स्वाद भाई मजा तो तुमको आगया होगा देखो भाई जलबा तो तुम कर नहीं पाए लेकिन कोई टेंसन ना है फिर भी तुमने दम लगाया है आगे हम तो यह कहते हैं नाम है हमार टीम लुल क्या होगी तुम तो भई हवा में बाते मारने लगे वह भई ज्यादा लंबी लंबी बाते न करो देख भई हमारा भी वक्त आएगा मानते हैं हम RCB वालों की एकदम किस्मत लुल हो जाती है लेकिन भई कोई टेंसन ना है जलबा हम भी करंगे जब हम जलबा करंग तब हम भी तुम्हारे एकदम मजाग का एकदम भूत बना देंगे समझे है यह मजबूरी कब तक तुम करोगे शबूरी वह कोली भाई वह कसम से भई हमको सच मुझ पता नहीं चल लाए शाला हमको चार विकेट कैसी मिल गए वह कौन सी गलती हम नहीं कर दी कि हमको चार व विकेट आए हाई वह कसम से दिल खुश हो गया वह धोनी भाई वह सच मुझ हमको पता नहीं चला यह चार विकेट हमको मिले तो मिले कैसी लेकिन कोहली भाई सच कहें वह मुझ तुम्हारा लटका हुआ है और यह हमारी वजह से लटका हुआ है चार खिलाडियों को हमने ए अच्छे तरीके से कान वही कमाल कर दिया तुमने वह चार विकेट चटका दिये आरसीवी वालों के मुझ लटका दिये वह जलबा है तुम्हारा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हम तो यह कहते हैं हमारी कपतानी में यूही तहलका मचाते रहो चैन्नाई को आगे बढ कोली भाई मैं खुद को भूल जाओं वे कोली भाई पैव यह कब तक इनकी बाते सुनू कब तक अपने सीने में दर्द को छुपा के रखो पैव यह तुम मुझको आग्या देदो वे इनके जैसे गेंदवाजों की इतनी कुटाई करूंगा पैव यह खुद को भूल नाम है मेरा ग्लेन मैक्सवेल आज पता नी काई के करण हो गया फैल पैसे तुम मेरा बल्ला कभी नी होता है फैल यह केसी बाते कर रहे हो मैक्सवेल भाई यह अभी तक तो तुम हम तुमको एकदम ऐसा समझ देते भाई अगरे जी तर्बूज लेकिन भाई तुम तो चलेगा कहां के खेलाडी हो कहां पर जाके लूल हो गए नाम है हमारा महिंदर सिंग धोनी दिमाग से अच्छे अच्छो को लूल बना देते हैं और उसकी पीट में मार देते हैं साताथ कोहनी समझे